दोस्तों, Library and Information Science की आज टोपिक नमबर सेकंड टाइप ओप Library Science पे चर्चा होगी तो दोस्तों हमने एक जो टोपिक नमबर एक है उस पे वीडियो अप्लोड कर दिया है वो आप Library and Information Science for RSSS में, KVS, NVS, NET, DSSB and any other related exam नाम की playlist create कर रखी है वहाँ से जाके आप देख सकते हैं दोस्तों, राजस्तान बेरोटकार चातरशंग और इस class का जो मैन मकसद है वो कम समय में आपको अधिक से अधिक result प्रोवाइड करवाना है तो दोस्तों पूरा जरूर देखिए और इस classes, free classes का फाइदा जरूर उठाएं दोस्तों आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगी कि जो ग्रान फुस्तकाले के परकारों के बारे में कि कितने परकार होते हैं, किस परकार में कुणकुण से क्यूशन बनते हैं उन पे तो दोस्तों पहला type है, सारवजनिक फुस्तकाले इस करें पब्लिक लाइब्रेरी सब्द का हिंदी रुपांत्रण सारवजनिक फुस्तकाले जन्ता का जन्ता द्वारा और जन्ता के लिए संचाले पुस्तकाले क्या कहलाता है सारवजनिक फुस्तकाले कहलाता है सारवजनिक पुष्टकाले हैं जो जनतंत्र के उपवार और भेंट खैलाते हैं दोस्तों अगर आप हमें टेलेग्राम ग्रूप के माद़े में से जोइन करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है उस पे जाके जोइन कर सकते हैं इसके लावा दोस्तों जो जनतंत्र के उपवार होते हैं वो सारवजनिक पुष्टकाले कहराते हैं सारवजनिक गरंताले जनता द्वारा इस्थापित हैं जनता द्वारा समर्थित हैं जनता द्वारा उप्योग में लाए जाते हैं विलियम एवर्ट में ये परिवासा दीकी जो सार वजने गरंताले होते हैं वो जनता द्वारा तो इस्ताफित होते हैं और जनता द्वारा ही समर्थित होते हैं और जनता के उप्योग में ही हाते हैं इसके लबाब अनुप चारिक स्वेंब सीप्षय एक इस परकार के गरंधाली औरह सबस्ना है तो सिद्ड हो जो आनुप चारिक शिप्षय है वो सारवसने गरंधाली औरही सबस्पस инग . सेंग्त राज्य अमेरिका में सामाजिक गरंथाले की ओर आंदून किसने प्रारंब किया बेंजामीन फ्रेकलीन ने जो है सामाजिक गरंथाले की ओर आंदून प्रारंब किया इसके लवा प्रतम अक्छिल भारती सारवजने गरंथाले सम्मेलन मदरास में हुआ आदुनिक भारत में सरव प्रतम सारवजने गरंथाले कब और खाँ इस्तापित किया गया सन 1837 में कॉलकता में इस्तापित किया गया दक्षिन पुर्वी एसिया की सबसे बड़ी पब्लिक लाइबरी कौन सी है तो दक्षिन पुर्वी एसिया की सबसे बड़ी जो लाइबरी है वो दिल्ली पब्लिक लाइबरी है पंडिच जवाहरलाल नेरू ने किस तारीक को दिल्ली पब्लिक लाइबरीर का उद्गाटन किया था तो मैं बता दू कि 27 अक्टोबर 1951 को पंडिच जवाहरलाल नेरू ने दिल्ली पब्लिक लाइबरीर का उद्गाटन किया सारवजने गरंधाले सेवा प्रदान करने है तू सबसे उत्तम उप्यूप्त विली किसके मादम से संबब है गरंधाले अदिनियम दौरा तो मैं बता दू कि दोस्तों राजाराम जो मौनराई लाइबरिरी फांडिशन है वो सारवजने गरंधाले के विकास से उसाहिता के लिए इस्तापित किया गया है सारवजने पुस्तकाले की आएका परमुक स्रोत है पुस्तकाले उपकर या लाइबरेरी सेस दोस्तों ये था एक टाइप गरंधाले का सारवजने के फुस्तकाले इसके अलावा दूसरा टाइप आता है सेक्षनिक पुस्त काले academic libraries का हिंदी रुपांदन होता है सेक्षनिक गरंथाले किशी सेक्षनिक सेंस्ता से जुड़ा हुआ गरंथाले क्या खैलाता है वैस सेंस्ता जिसमें विद्याति को ओपचारिक शिक्षनिक सेंस्ता मैं दोस्तों आपको चार उपसन दूँगा आपके पास दो सेगंड का टाइम रहेगा आपके कमेंट वोक्स में कमेंट करके जरूर बताए कोण सा उपसन सही रहेगा दोस्तों मैं बतादू कि सेंस्ता गरंथाले जो है वो प्राए तीन प्रकार के माने जाते हैं विद्याले, महाविद्याले और विश्व विद्याले के गरंथाले जो गरंथाले किसी विद्याले से जुड़ा होता है वह विद्याले गरंथाले कहलाता है आप में एक क्यू regard civ है थो क्यूंदे चार ऊपज्ञेज रखोंगा हो राजियर और और ते जिला ऊच्छह विद्दार बए तो मैं दोस्तों बता दूब की ये तीनों हैं जो है विद्दार गरंदाल एक टयाफ है, इसमें आएगा उप्रोक सभी इसके अलावा सरवफर्तम की सिमिती ने विद्याले सिक्षा में गरंधाले को महत्वा दिया तो रादाख्रिशन सिमिती जो 1948 वाली है उसने विद्याले सिक्षा में गरंधाले के महत्वा का गरंधाले में महत्वा दिया कि सरव फरतम जो है रादा क्रिशन शमिती ये विद्याले शिक्षा में ग्रहन तालियों के मैत्रू का पर परकासे डाला विद्याले पुस्तकाले को प्राए निव किन इस तरों पर विवाज़त किया रता है विद्याले जो पुस्टकाले होता है उनको प्राई तीन इस तर पे बाटा काता है या विवाजित किया रिता है अप्तात्मिक विद्याले इस तर पे उच्छ विद्याले इस तर पे और तीस रहे उच्छ विद्याले पुस्टकाले उच्छ विद्याले पुस्टकाले में किन कक्षाओं के विद्यारती सदश्य होते हैं कक्षा 6-10 तक के विद्यारती हैं वो उच्छ विद्याले पुस्टकाले के जो हैं सदश्य होते हैं उचितर विद्य फुस्त्काले के स्ञाट्र किलें जए चित्र विद्याले फुस्त्काले के स्वमृद्ष जा इस उसनली उसली और आधा सर्थ झाल व्हां से ताकि उनको आसानी से समझ में आστबे न खा से या जो सब्दकोस है वो बताना क्या जा रहा है यानि कि इस प्रकार से चित्रों का अंकन किया जाना चाहिए ताकि जो छोटे बच्चा है उसको आसानी से समझ में आसके विश्वकोस यंग सब्दकोस के साथ सामने ग्यानवाय प्रतियोगी प्रिक्षा समधी पुस्तकों का किस इसतर के विद्यारती पुस्तकाले में प्रियाप्त संग्रह होना ची उच्छतर विद्यारती पुस्तकाले में ऐसा संग्रह होना ची ताक कि उनका जो जिक्य है तवेर्नेंस है वो उसके प्रती रुजान बड़े विद्यारतियों का तो उच्छतर विद्याले पुस्तकाले में किस प्रकार के विद्याले पुस्तकाले में प्रेयना दाएक है कहानियों का प्रियाप्त संग्रह होना ची उच्छ विद्याले पुस्तकाले में जो ग्रंताल माविद्याले गरंथाले कोता है अब दोस्तों मैं एक जो क्यूशन है आपसे पुट अप करना चाहरा हूँ आपको पांस सेकंड का टाइम मिलेगा आपको उसका जौन से है वो कमेंट बोक्स के मादम से बताना होका यह है निम्नांकित मैं से महाविद्याले गरंथाले का गयान की गयनता से अवक्यत कर्वना सी है विद्यायति को विधियारतchsं परकार की वeveryone सायों में पर्वेस के लिए तैयार करना था विद्यारतियों वर शक्षक्र क के अध्यान वानुशन्दान के हो पूरा करना इसके नाफहाल जो डी है वप्रोक दोस्तों माविद्याले जो क्रणंत ले क्या उद्धशी है उने चीजिये आप कमेंट ज़े यह सारे उद्धशी हैं जो महाविद्ध ले पुस्थकाले के उने चीजिए यानि की उपरोगं सभी OPSON आएगा इसके लवा माम म्हाविद्ध ले ग्रंत ले के कारी कि बशह बता देता हूं पेत्रिक सेंस्ता को उसके श्रक्षने कारिय पूर्ण करने में स्यायता देना पाठकों को ग्रंथाले उप्यों करने में प्रशिक्षित करना थता पुस्तकों का आधान परदान करना संदर्वों का संकलन परलेखों का सरक्षन वर नमीन फुस्तकी की सूची तयार करना माविद्याले गरंथाले के प्रमुग की कारिये हैं इसके अलाबा माविद्याले गरंथाले पाठकों को कौन सी सेवाई परदान करता है कई परकार की सेवाई हैं दूसरी sit proud और दूसरी निरवाद प्रवेश प्रणारी 6 परतीली करंड प्रतिली करण चनुन पुर्ब रेफिरेंस सेवाएं सिहें तीसरी है अनुकरमनी करन याו अंदक्षी करन वे सालान से कर मायında है या माविदयाल्य गरंथाली द्वारा दोक्टर एसार रंगनातन साब ने विश्ववदाले गरंताले के कितने कारिय बदाए तो मैं बता दूं कि दोस्ते ये भी इंपोर्टेंट जो परशन है डोक्टर एसार रंगनातन साब ने विश्वदाले गरंताले के पांच कारिय बदाए प्रार्मबिक कारिय दूओ दो कारिये बताये हैं, दोबस तो 5 ताम बताये हैं जिसमें कारिये, समयनतना अध्यान, अनुब्रत्ति अध्यान, पाट कों कि खारी समय का सदूपयोग, इसके लिफा गहन तथा प्रकरति सिल अध्यान, विश्व उद्याले, गृंचाले, समीति का सदश्येक शिमिटी का सचीव कों होता है, ग्रंथाल्यक्त उस्तानी की सिस्तान पे होता है, केंद्री पमें यूजिसी का विश्वड़ अच्छन किया जाए अनरे को ब्रत का क líder काuite का एति निरुखिर निर्खिर निरिक्षन की जरे है, जो इन्रिक्ष्षन लाइब हो है वो infection inspection या Nerection कोतने साल बारत में कती है प्रते को पांच वर्ष पचात न derк करना चाईए וि विश्वा विधाले का अरदर स्तल किसे इ heraus बारत है भारत में सरवा फरतम सन 1886 में किन तीर विश्वा विधाले की स्थापना की गई थी, दोस्तों, मैं बता दूं कि कलकता, बंबई और मद्धाश विश्डेड डेले की स्थापना सर्फ फरतम सन 1866 में की गई, तो दोस्तों ये था पहला था अपना सार्विजनिक पुस्टकाले, दूसरा था शेक्शनिक पुस्त काले, अब तीसरा आता है अपना जो विसिष्ट पुस्त काले, विसिष्ट पुस्त काले की परशन देन करेंगे, इसके अलवा रास्टी पुस्त काले भी है अपना, तो आएए दोस्तों विसिष्ट पुस्त काले के जो important परशन है उनका discussion करते हैं, किसी विसिष्ट परकार के पुस्त काले हैं, विशिष्ट परकार के पुस्त काले हैं, विशिष्ट पुस्त काले का उदारन रास्टी पुस्त काले, दोस्तों विशिष्ट परकार का होता है, सरकारी विवागों से जुड़े पुस्त काले, विशिष्ट पुस्त काले के उदारन हैं, किसी एक विशेश्वर की सेवामात्र होता है विशेश्ट पुस्तकाले का विशेश्ट पुस्तकाले की सेवामात्र होता है की सेवामात्र पुस्तकाले में पाटकों की मांगों के अनुशाल सुचनाओं का जो संक्रम क्या जाता है उसे क्या खा जाता है उसे मेचिंग खा जाता है Special Libraries सब्द का हिंदी उरुपांतन विशिष्ट फुस्थ काले विशिष्ट पुस्थ काले उंद्वारा पाठकों को दी जाने वाली प्रदान करने वाले संदर्ब सेवा क्या खेलाती है रेफरल सेवा खेलाती है C.A.S. का पूरणा नाम वर्तमान कालिक जाग रुकता सेवा यानि की करंट अवेर्नेंस सर्विस पुस्तकाले के नियमो कारियों था उनके दोला दी जाने वाली सेवां की जानकारी पार्टमों को किस मादम से दी जाती है पुस्तकाले विवरेनिका या लाइबररी ब्रोकर के मादम से अनुदान सेवा प्रदान करना था गरंट प्रक दिक्षिया देना किसका जायती होता है तर विसिष्ट फुस्तकाले का दाईत वहता है ये दोस्तों थे अब आता है रास्टी फुस्तकाले जिस फुस्तकाले का उदेश ये रास्ट में उपलब ग्यान का सरक्शन करना थे थे संपुर्ण रास्ट की सेवा करना होता है क्या खेलाता है वो रास्ट ये फुस्तकाले खेलाता है भारत की रास्ट ये फुस्तकाले की स्थापना कलकत्ता पब्लिक लाइबरेरी के नाम से कब की गई थी 1836 में की गई थी दोस्तों मैं बता दू कि बातिया राज्टी फुर्टकाले की स्ताफ़ना कलकता पप्लिक सूर्ट लाइबरेरी के नाम से सन 1836 में… सन 1836 में स्ताफित कलकता पब्लिक लाइबरेरी को किश वर्ष मेड कोफ नामक बावन में स्ताफित किया तो दोस्तों मैं बता दूँ कि सन 1845 में कलकता पब्लिक लाइबरेरी को मेड कोफ नामक बावन में स्ताफित किया गया है ततकालेन वाइसराइल लोर्ड करजन दुआरा कई सच्चवाले पुस्तकालियों को मिला कर इंपीरियल लाइबरेरी की जो स्ताफना की है वो की सवर्ष की सन 1801 में कलकता पब्लिक लाइबरेरी को इंपीरियल लाइबरेरी के साथ किस वर्ष मिलाया गया सन 1902 में सन 1902 में कलकता पब्लिक लाइबरी को इंपिरियल लाइबरी के साथ मिक्स या मिला दिया था किस एक्ट के थहत कलकता पब्लिक लाइबरी को इंपिरियल लाइबरी में मिलाए गया सन 1902 में इंपिरियल लाइबरी एक्ट के थहत इंम्पेरियर लाइबरी एक्ट के तहरत गठित नवीन इंपेरियर लाइबरी ओफ इंडिया को मेड्ग कौफौल में जन्ता के उप्यों के लिए कब खूला गया 30 जनवरी 1903 को खूला गया ब्रिटिश म्यूजियम से सम्मधित की स्व्यक्ति को नव गठित इंपिरियल लाइब्रेरी का फर्तम पुस्तकाले डेक्ष बनाया गया जोन मेड फर्लेन को जो है पहला इंपिरियल लाइब्रेरी का पुस्तकाले डेक्ष बनाया गया इंपिरियल लाइबरेरी का प्रबारी सन 1907 में खिस्य बनाया गया हरिनाथ डे को इंपिरियल लाइबरेरी का सन 1907 में प्रबारी बनाया गया सिमितिका गठन किया गया रिये सिमितिका गठन किया गया के मसुद अला को इंपिरियल लाइडरी का लाइडरी का लाइडरीन कब नुक्त किया तो मैं बता दू दोस्तों के मसुद अला को इंपिरियल लाइडरी का लाइडरीन सन 1933 में नुक्त किया गया के मसुद अला द्वा किया गया इसके अलबा कलकत्ता पब्लिक लाइबरेरी को कब से कब तक इंपीरियल लाइबरेरी के नाम से जाना गया था सन 1903 से लेकर 1948 को कलकत्ता पब्लिक लाइबरेरी को इंपीरियल लाइबरेरी के नाम से भी जाना गया 1903 से लेकर 1948 तर इसके के लावा नेक्स्ट पर्सन है भार सरकार ने इंपीरियल लाइब्रेरी को एक अदिनियम के थैत रास्टी पुस्तकाले का नाम दिया गया राश्टी पुस्तकाले के प्रतम लाइब्रेरियन कौन थे बी एस केस वन जो रास्टी पुस्तकाले के प्रतम लाइब्रेरियन थे इ 1948 में भारता राष्टी फुस्काले किस नाम से जाना जाता है इंडियन नेशनल लाइबरेरी आई एन एल भारती राष्टी फुस्काले को जनता के लिए कब खोला गया एक फरवरी 1953 को भारती राष्टी फुस्काले को जनता के उपयोग के लिए कोल दिया गया भारत के राष्टी पुस्तकाले को भारत के किस ततकानिन शिक्षा मंतरी द्वारा जनता को समर्पित किया गया मोलाना अब्बूल कलाम आजाद द्वारा राष्टी पुस्तकाले को भारत के ततकानिन शिक्षा मंतरी द्वारा जनता के लिए खोला गया बार्ट के राष्ट्री ग्रंथाले के पर्मुक अधिकारी को किस नाम से जाना जाता है नीदेशक के नाम से जाना जाता है जो पर्मुक अधिकारी होता है राष्ट्री ग्रंथाले का उसको नीदेशक के रूम से जाना जाता है वर्तमान में राष्ट्री पुस्टकाले कहा श्तित है बेल वेडियर कलकत्ता में श्तित है वर्तमान में जो राष्ट्री पुस्टकाले अपना नेशनल लाइबरी यो है बेल वेडियर कलकत्ता में श्तित है राष्ट्री पुस्टकाले को मेड़कॉफ हॉल में इस्तांतरित कर कर बेल विडियर कब ले जाय गया सन 1951 में राष्टे future shortfallet हुआभ बियल विडियर कर बियल विडियर ले जाय गया गया पस्ट्चंत- हूँ कि किस ततकन राज जापल की सिपारिस पर राष्टित को मेंड गॉफ हुआ बेल कर बेल विडियर ले जाए जाए इसके लावा रास्टी फुसकाल एक ऐसा केंदरी इस्तल है जहां विचार रूपी उर्जा को एकत्रित कर उसका परशारन वा सरक्षन किया जाता है यह खतन किसका है यह दोस्तों डोक्टर ऐसा रंगलातिन साथ का खतन है कि रास्टी फुसकाल एक ऐसा केंद राश्टी पुस्तकाले की स्थापना की सूची का विश्य है संग्य सूची का विश्य है भागे राश्य फूस्त पुस्त काले के प्रदान अधिकारी या निदेशक्त की साहिता है तो कारे के नुषार राश्य फूस्त काले को कितने विबागों में बाटा जाता है दो विवागों में बाटा जाता है तक्निकी और प्रशाशनिक विवाग यानि कि राष्टी पुस्तकाले है उसको दो विवागों में बाटा जाता है तक्निकी विवाग और प्रशाशनिक विवाग राष्टी पुस्तकाले द्वारा परदत सेवा दोस्तों राश्टी पुस्तकाले हैं जो निम्न सेवाइं परदान करता है दे आदे थता अंतर पुस्तकाले रिन फटन कक्ष ग्रंत सूची यह संदर्ब सेवा परले कुनरुत पादन या रिपोग्राफी सेवा प्रकारगी सेवाइं परदान करता है इसके लावा देश के फुस्तकाले को नेतरत परदान करने का कारी कौन करता है रास्टी फुस्तकाले से सम्मन्द फुस्तकाले की संग्य सुची को संपादित करने का दाइट वह भी रास्टी फुस्तकाले का उता है देश में प्रकाशित ओने वाली समस्त पुस्तकों की सूची का निर्मान कर एक राष्टी गरंथ सूची का प्रकाशन कौन करता है राष्टी पुस्तकाले करता है भारत में प्रकाशित समस्त गरंथों की एक एक प्रतिया रास्टी पुस्तकाले को बेजना किस कानून के अंतरगत अनिवारी कर दिया गया यानि कि दोस्तों आप कोई भी अगर गरंत प्रकाशित कर रहे हैं तो उसकी एक कोपी रास्टी पुस्तकाले को बेजनी अनिमारी की है ये किस एक्ट के दोरा की है डिलेवरी और बुक एक्ट 1954 के दोरा वरतमान में भारती रास्टी गरंत सुची आई एन बी इंडियन नेशनल बिब्लियोग्राफी का प्रकाशिन कोन करता है तो दोस्तों इंडियन नेशनल बिब्लियोग्राफी जो भारती रास्टी गरंत सुची है उसका प्रकाशिन सी आरल सेंट्रल रेफरेंस लाइबरी करता है सियारल स्केंद्रिय संदर्ब फुस्टकालिया सेंट्रल रेफरेंस लाइबरेरी द्वारा इंडिये नेशनल बीबिलियोग्राफी का प्रकाशन कब से प्रारंप गिया गया सन उनी सो ठ्यावन से राष्जिय फुस्टकाले का सचीव को होना पुस्टकाले धेक्स होता है वही उसका राश्टिय फुस्तकाले का सची होता है राश्टिय फुस्तकाले के देख्षता कौन करता है केंद्रिय शिक्षामंत्री केंद्रिय संदर्व फुस्तकाले Central Reference Library का अंस्तित है कौलकत्ता में Central Reference Library की फुस्तकाले से संबन्द है अंतराश्टी ग्रंत सूची के साथ समनवे स्ताफित करने का कारी भी दोस्तों राश्टी फुस्तकाले द्वारा ही किया गता है। पुस्तकाले द्वारा किया जाते हैं। इसको अच्छे से पढ़ें। अगर आपको एक बात समझ में नहीं आता तो आप रिवाइन करें। इस वीडियो पोज करें। वापस याद करें। वापस इसको रिजूम करें। वापस सलाएं। इस प्रकार से पढ़ें परशनों। इसके लावा और कौन कौन से इस चेप्टर के माद हमसे परशन बन सकते हैं। उस पी अन्य महतोपन परशनों परें भी चर्चा करें। तो दोस्तों मैं मैं बता दूँ कि पुस्तकाले विकास की रूप रेखा किसने तैयार की। तो दोस्तों पुस्तकाले विकास की जो रूप रेखा है वो डॉक्टर एसा रहर अनगानातन साह है। रंगानातन को राष्टी शोध प्राद्यापक कब न्युक्त किया गया सन 1962 में डॉक्टर एसा रंगानातन साब को राष्टी शोध प्राद्यापक न्युक्त किया गया भार्ट का राष्टी चिकिश्या पुष्टकाले है इंडियन जो medical library है वो खाँप इस्तितन नई दिल्ली में पुस्तकाले का विकास दो प्रकार काता है बाल विकास और वैशक विकास important question है दोस्तो सभी ग्रंथाले के विकास की प्रारंपे के वस्ता कौन सी होती है बाल विकास की वस्ता किस प्रकार का ग्रंथाले सदेवी बाल विकास की वस्ता में होता है इसके अलाबा पार्टे सामगरी को सदेव सुरक्षित रखे जाने वा निसकाशित ने की जाने के कारण किस प्रकार का पुस्तकार सदेवी बाल विकास की वस्ता में रहता है रास्टे ग्रंथाले प्रति दिन आने वाले नवीन ग्रंथों की प्रविष्टियों को उच्छे स्थान देने तर पूराने गतिव द давно हो यान कि outdated गरहंटों की परजिश्टियों को निकाल देने की सुर दा कोन फरत्हान करता है just card form उसनल प्रती गरंथ कितने पत्रक तयार किये रते हैं, 6 पत्रक यान कि एक गरंथ के यह लिए 6 पत्रक तयार कीये रते हैं सम्विदान में शिक्ष्या को किस सूची में रखा गया है यांकि सम्विदान में समवर्थी यानि कॉन करेंटर लिस्ट में शिक्ष्या को रखा गया है क्योंकि शिक्ष्या जो रास्टर और राज्ये दोनों का दिकार होता है इसलिए इसको समवर्थी या कॉन करेंटर लिस या sectioning फुस्तकाले हूँ या विसिस्ट फुस्तकाले हूँ इसके लवारास्टी फुस्तकाले पर भी चाचा की अगर दोस्तों वीडियो अपने पसंद आये तो वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना नहीं बूले और अगर आप सफल होना चाहते हैं और आपने पहला जो वीडियो है अपनी क्लास है वो नहीं देखिए तो आप राजस्ताने बेरोजगार चाहतर शेयर के यूटूब पे जाएं विजिट करें और प्ले लिस्ट बना रिखी हैं हमने library and information science के नाम से उसमें जाके आप देख स सकते हैं तो दोस्तों यह था second topic पुस्तकाले के प्रकार या पुस्तकाले के प्रकार जिसमें सारवजनिक पुस्तकाले शेक्शनिक पुस्तकाले वरसिस्ट पुस्तकाले और रास्टिक पुस्तकाले का आपने अदेन किया इसके लवा नेक्स्ट क्लास में थार्ट टोपिक क करेंगे जिसमें थार टॉपिक में फुस्तकाले विकाश जिसमें फुस्तकाले के आंदोलन वगेरा का डिस्केशन करेंगे तो दोस्ते वीडियों को जाता है चाहिए लाइक करें शेयर करें कमेंट करें आपके अपनी यूटूब चैनल राजस्तान ब्रोजगार साथ रशान सबस्क्राइन यूब यूण करें जाने मतृस्तूम